नेचुरल हैबिटेट का जो डिस्ट्रक्शन है, उससे COVID-19 जैसी zoonotic diseases कैसे बढ़ सकती हैं? एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि COVID-19 virus wild bat अथवा पेंगोलिन से मैन को ट्रांसमिट हुआ है। जो डिजीज़ एनिमल्स से मैन तक ट्रांसमिट होती हैं, उन्हें zoonotic diseases कहा जाता है। एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ जैसे deforestation, building of roads and railways, railway tracks in the forest और इन सबसे क्या है कि एनिमल्स के नेचुरल हैबिटेट जो है डिस्ट्रॉय हो रहे हैं। इससे क्या हो रहा है कि मैन और वाइल्ड एनिमल एक दूसरे के क्लोज आ रहे हैं और इससे जो zoonotic diseases जो हैं that is animal से मैन तक जो डिजीज़ ट्रांसमिट होती हैं उसके जो चांसेस हैं वो बढ़ रहे हैं। जब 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 वाइल्ड एनिमल्स के जो नेचुरल हैबिटेट डिस्ट्रॉय हो जाते हैं तो ये वाइल्ड एनिमल्स फूड की तलाश में ह्यूमन सेटलमेंट जैसे विलेजेस, कॉलोनीज इनकी तरफ चल देते हैं। इससे क्या होता है कि जो zoonotic diseases का जो एनिमल से ह्यूमन तक ट्रांसमिशन का चांस बढ़ जाता है। अगर हैबिटेट डिस्ट्रक्शन इसी तरह चलता रहा तो मैन आने वाले समय में और ज़्यादा zoonotic diseases से सफ़र करेगा। कई सारे जो डिजीज़ जैसे Zika virus, Ebola virus, SARS virus और virus of Rift Valley fever, ये सभी पिछले रिसेंट ईयर्स में ही वाइल्ड एनिमल से ह्यूमन पॉपुलेशन तक जंप किए हैं।